प्लस के मोस्ट पॉपुलर सीरियल दिया और बाती में एहम किरदार निभाने वाली एक्टरस दीपिका सिंग को भला कौन भूल सकता है इस टेवी सीरियल में दिपिका ने संध्या का किरदान निभाया था और इस किरदार को आज भी दर्शक याद करती हुए नजराती हैं दिपिका सिंग जिन्होंने इस किरदार के जरीए घर घर में अपनी खास पहचान बना ली और आज के समय में सोशल मीडिया के जरीए फ्रांस से जुड़ी रहती हैं तो वहीं इंटरव्यूज में अपनी जिन्दिगी से जुड़े कई राज खोलती हुई भी नजराती हैं हाल ही में दिपिका सिंग ने एक बेहत बड़ा राज खोल दिया है दिपिका ने अपनी जिन्दिगी का एक दर्द भरा सच बताया है दीपिका ने बताया है अपनी पिता के बारे में कि किस तरह से उनके पिता उनसे बेहत नाराज हो गए थे और तकरीबन एक साल तक उनके पिता ने उनसे बात तक नहीं की थी आखिरकार ऐसा क्या हुआ था कि दीपिका सिंग ने इस सरह का बरताव जेला था आई आपको बताते हैं हमारी रिपोर्ट के जरीए दरसल दीपिका ने हाल ही में एक बेहत बड़ा खुलासा किया है दीपिका ने बताया है कि उन्होंने अपने पिता को बिना बताय ही बैंक की नौकरी कर ली थी दीपिका सिंग कहती है मैंने अपने पिता को बताया कि मैं कोरिस्पॉंडेंस कर रही हूँ उन्हें कभी भी बैंकिंग की नौकरी के बारे में जानकारी दी ही नहीं थी किताब घर पर आ गई और मैं बैंक में थी जब उन्हें पता चला तो वह काफी नाराज हुए और एक साल तक मुझसे बाचीत नहीं की क्योंकि घर पर हालात काफी खराब थे इसलिए मैं सेल्फ इंडिपेंडेंट बनना चाहती थी मैं ट्यूशन पढ़ाती थी लेकिन उससे जरुरते पूरी नहीं होती थी मैं सहासी रही हूँ मैंने अपने कॉलेज को छोड़ दिया था लेकिन वहें खुस थे जब मुझे इंडरप्रस्त कॉलेज में बीकॉम में एड्मिशन मिला वहीं दिपिका सिंग बताती हैं मुझे लगा कि बीकॉम करने के बाद पिता जी मुझ पर शादी का दवाब डालेंगे मैंने ऐसा ही अपनी बहनों के लिए भी देखा था मैं ऐसे तोड़ना चाहती थी मैंने बैंक का एक्जाम दिया और दो महीने तक नौकरी की मैंने पड़ाई छोड़ने की बारे में कभी नहीं सोचा था मैंने MBA भी किया लेकिन वह कॉर्रिस्पॉंडेंस से था और इस तरह से दिपिका ने अपने पिता का वो बरताव जेला दिपिका अपनी लाइफ में कुछ करना चाहती थी वह घर के हालातों को देखते हुए सेल्फ इंडिपेंडेंट बनना चाहती थी और इस वज़े से उन्होंने वो बड़ा कदम उठाया लेकिन जिसके चलते उनके पिता उनसे नाराज हो गए लेकिन आज के समय में देखा जाए तो टीवी टाउन की दुनिया की जानी मानी एक्टरस हैं दीपिका टीवी सीरियल दिया और बाती हम में IPS ओफिसर संध्या राठी का किर्दार निभाया और इस शो के जरीए अपनी अलग ही पहचान बना ली दीपिका को लगता है कि ये शो ने उनके पिता को गर्ब महसूस कराया है वह चाहते थे कि दीपिका सिविल सर्विस का एक्जाम दे और किलियर करें दीपिका कहती है वह हमेशा से चाहते थे कि मैं आफिसर बनू मेरे पिता का कपड़े का काम था उनके एक दोस्त ने कहा कि उनकी बेटी IPS आफिसर बन गई है उस समय मेरे पिता भूल गए कि मैं एक एक्ट्रेस हूँ उन्होंने मुझे फॉन किया और कहा मैं हमेशा से चाहता था कि तुम्हारा नाम इज़द से लिया जाए और इस सरह से दीपिका के पिता ने उनकर काफी कर्भ हुई महसूस किया हमारे इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक कि लिए आप देख रहें नेक्स्ट नाइन न्यूस